आज के समाच के लिए परमुपियोगी चीज है कि हमने आज बच्चों को ये तो सिखा दिया कि आपको पैसे कैसे कमाना है आपको बड़ा आदमी कैसे बनना है लेकिन हम ये सिखा ही नहीं पा रहे हैं कि हमें भला आदमी कैसे बनना है बड़ा आदमी तो बनाते चले जा रहे तुम्हारा इन संस्कृतियों को इन सभ्यताओं को कौन पन्लवित करेगा कौन उन संस्कृतियों को आंगे बढ़ाएगा उन संस्कृतियों की भी जिम्मेदारी इनी कंदों पर होनी चाहिए राज हर व्यक्ति की जिम्मेदारी है कि अपने बेटा बेटी को भी मंदिर में अ एक दिन तो कम से कम जाओ, एक दिन तो बैट करके सुनो, अपनी संस्कृतियों को जानो, समझो, और जब इन संस्कृतियों को जानोगे ही नहीं, समझोगे ही नहीं, केवल कमेंट पास करने से कुछ नहीं होगा, केवल फेस्बुक पर लिख देने से, ट्विटर पर लिख दे कितने कट्टर है आप उतने कट्टर हो पाओगे उन्होंने कभी सर पर सर से टोपी कभी नहीं हटाई उन्होंने महाराज पांच बार की पूजा कभी बंद नहीं की अरे पांच बार तो छोड़ो तुम तो एक बार भी करने को तैयार नहीं हो तुम तो सर पर तिलक लगाने मे तुम्हें सरम लगेगी, धोती पहने में तो तुम्हें महरज बहुत इर्शा हो जाएगी ये धोती पहन कर कौन आ रहा है जब आप ऐसी परिष्थितियों को खुद जनम देंगे तो आप कैसे कह देंगे कि आप इन सलस्कृतियों को बचा करके रखेंगे केवल मुझे बोलने से नहीं होगा आपको सयम करना पड़ेगा सयम करने के लिए कोई तयार नहीं है केवल बोलने भर से काम नहीं चल जाएगा अगर कोई ये सब चीजों को कर रहा है तो उसको आंगे बढ़ाईए एसे नहीं केवल उसके प्रतीहीन भावना रखकर के उसका विरोध करना है नहीं, अरे माथे पर तिलक होना चाहिए, हमारी संस्कृती है और उसमें करने में क्या दिक्कत है? संदूरेन बिना नारी, तिलकेन, बिना ब्रामडा मरत तिलक के बिना अगर हमारा मस्तक कभी सूना दिखाई पड़ता है तो यह हमारा संस्कृतियों का अपमान है, हमारी शब्विताओं का अपमान है तिलक रखिये, चोटी रखिये, क्या दिक्कत है? होना चाहिए यह हमारी संस्कृती है, सब्विताएं है